हेलो दोस्तों, आज का हमारा विषय है मानव विकास की अवधारणा, यानी गर्भ से लेकर उसके बाद जन्म और उसके बाद वृद्ध अवस्था और मृत्यु तक जो परिवर्तन शरीर में आते हैं वो एक मानव विकास है। उसकी क्या अवधारणा है, क्या उसकी परिभाषा है, क्या उसका अर्थ है और कौन-कौन से वो चरण हैं जिसमें से होकर यह विकास गुजरता है। दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे मानव विकास की अवधारणा कि किस तरह से व्यक्ति में परिवर्तन आते हैं और जो परिवर्तन है वो किस प्रकार के हैं। सबसे पहले हम देखेंगे मानव विकास भारतीय साहित्य के परिप्रेक्ष्य से। भगवत गीता अध्याय दो श्लोक 28, सभी शरीर शुरुआत में अव्यक्त थे, वह मध्य में प्रकट होते हैं, ए भारत, और अंत में फिर से अव्यक्त हो जाएंगे, तो तुम इस बारे में क्यों शोक करते हो। ये श्लोक भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कहे। जब अर्जुन दोनों सेनाओं के बीच अपना हथियार गांडीव धनुष नीचे रखकर बैठ जाता है और कहता है कि हे मधुसूदन, मैं इन लोगों की क्यों हत्या करूं जिनके साथ मैं बड़ा हुआ, जिनके आशीर्वाद से मैं पला बढ़ा, जिनके इस गोदी में मैं खेला, जिनसे मैंने सीखा। तो उस अर्जुन की मानसिक स्थिति को समझते हुए श्री कृष्ण जिन्होंने जो उनको उपदेश दिया उसे भगवत गीता कहते हैं, और उसी से मैंने ये श्लोक लिया है। इसका अर्थ है कि जीवन शून्य से जन्म लेता है, मध्य में खुद प्रकट होता है और अंत में शून्य में ही विलीन हो जाता है। या स्वयं प्रकट होना मतलब जन्म के बाद की बात है। वह जगह है जहां नौ द्वार वाले घर में विकास प्रफुल्लित होता है, प्रफुटित होता है। यानी भगवान श्री कृष्ण ने अध्याय पांच श्लोक तेरह में इस शरीर को नौ द्वार वाला घर कहा है। कितनी सुंदर बात है ये। अभिव्यक्ति काल में जब स्वयं प्रकट होता है व्यक्ति, जब जन्म लेता है, उसको अभिव्यक्ति काल कहा है। में मन पर नियंत्रण और उसके शुद्धिकरण को विकास की प्रक्रिया के दौरान सबसे महत्वपूर्ण माना गया है। श्री कृष्ण कहते हैं कि अगर व्यक्ति ने इस प्रक्रिया के दौरान अपने मन पर नियंत्रण कर लिया और उसको शुद्ध कर लिया तो ये सबसे बड़ा विकास है। आगे देखिए अध्याय तेरह और श्लोक छह कहते हैं गतिविधियों का क्षेत्र। भगवान श्री कृष्ण ने इस शरीर को गतिविधियों का क्षेत्र भी कहा है, जिसे पांच महान तत्वों से अहंकार, इसको अहम, बुद्धि, अप्रकट आदिकालीन तत्व जिसको हम प्रकृति, इंद्रियों की पांच वस्तुओं और ग्यारह इंद्रियों दशंक से ये बना हुआ है। और ग्यारह इंद्रियां कौन कौन सी है? पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच काम करने वाली इंद्रियां और मन। तो ये देखिए पंच महाभूत जिसमें श्री कृष्ण ने बताया है कौन कौन से हैं। पांच सकल तत्व, पृथ्वी, पानी, अग्नि, वायु और अंतरिक्ष। पांच ज्ञान इंद्रियां, कान, आंखें, जीभ, त्वचा और नाक। पांच काम करने वाली इंद्रियां, आवाज, हाथ, पैर, जनांग और गुदा और मन। तो ये पांच महान तत्व जिससे बना है एक गतिविधियों का क्षेत्र जिसे हम शरीर कहते हैं। भगवत गीता का देखिए अध्याय तेरह का सातवां श्लोक क्या कहता है? इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, संघात, जीवन के लक्षण तथा धैर्य, इन सबको संक्षेप में कर्म का क्षेत्र तथा उसकी अंतक्रियाएं कहा जाता है। कर्म का क्षेत्र शरीर में सारी चीजें होती हैं और फिर उनकी इनमें आपस में अंतक्रिया भी होती है और इसे विकार कहा जाता है। शरीर एक गतिविधियों का क्षेत्र है और ये मृत्यु तक छह परिवर्तनों से गुजरता है। सबसे पहला है अस्थि, अस्तित्व में आना, जायते जन्म, वर्धते विकास, विपरिणमते प्रजनन, अपक्षते उम्र के साथ झुकाव यानी कि ह्रास, अंगों का ह्रास, शरीर का ह्रास, और अंत में विनाशति मौत, मृत्यु यानी कि मृत्यु शरीर का उस शून्य में फिर से विलीन हो जाना। और यह यानी कि शरीर अपनी खुशी के लिए, अपने लिए आत्मा का समर्थन करता है कि किस प्रकार से व्यक्ति अपने आप को खुश रख सके, अपने अंदर जो आत्मा है उसका वो समर्थन करता है और उस खुशी की खोज करता है। चलिए अभी देखते हैं वो मनोवैज्ञानिक जिन्होंने मानव विकास का अध्ययन किया। I want to tell here, मैं यहाँ बताना चाहता हूं कि लिस्ट एग्जॉस्टिव नहीं है, पूरी लिस्ट ये नहीं है, बहुत से और लोग हैं जो कि उनका मेंशन करना यहाँ पर स्कोप से बाहर था, इसलिए मैंने केवल सात मनोवैज्ञानिकों का यहाँ पर मेंशन किया है। जीन पियाजे जिन्होंने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया, यूरी ब्रोनफेनब्रेनर विकास का प्रासंगिक दृश्य कॉन्टेक्सचुअल व्यू पॉइंट, लेव वाइगोत्स्की सामाजिक विकास सिद्धांत, दुर्गानंद सिन्हा पारिस्थितिक मॉडल, हैरी फ्रेडरिक हार्लो सामाजिक और संज्ञानात्मक विकास पर अनुलग्नक का प्रभाव। अनुलग्न का मतलब होता है अटैचमेंट, जैसे हम किस तरह अपनी माँ से, पिता से, भाई बहन से, अपने घर से अटैच होते हैं, अनुलग्नक का प्रभाव। एरिक एरिक्सन मनोवैज्ञानिक विकास यानी कि साइकोसोशल डेवलपमेंट और मनोसामाजिक विकास यहाँ पर आना चाहिए, और लॉरेंस कोलबर्ग यानी उन्होंने स्टडी की नैतिक विकास की। दोस्तों ये लिस्ट मैं फिर बता रहा हूं, इतनी नहीं है, बहुत बड़ी लिस्ट है, लेकिन वो हमारे यहां पर मेंशन करना अपने स्कोप से बाहर है। अब विकास के अर्थ को समझते हैं। गर्भ से लेकर जन्म और वृद्धावस्था तक मनुष्य के जीवन में क्रमिक, गुणात्मक और मात्रात्मक परिवर्तन या जीवन के दौरान नए चरणों को प्राप्त करना विकास का अर्थ होता है। दो चीजें बताना चाहता हूं मैं, विकास है ये, ये गुणात्मक है और मात्रात्मक होता है, यानी कि qualitative as well as quantitative. और ये नए चरणों को प्राप्त करना, नया चरण मतलब आप शिशु, बचपन, किशोरावस्था, ये अलग अलग चरण है, इनको प्राप्त करना एक विकास है। विकास एक संरचनात्मक और कार्यात्मक प्रवाह होता है। यस, ये एक प्रवाह, एक फ्लो होता है जो जीवन के चक्र को प्रवाहमान बनाए रखता है। मतलब जो जीवन का जो चक्र है उसके अंदर जो प्रफुल्लित है उसको प्रवाहमान बनाए रखना ही विकास का एक मुख्य लक्ष्य होता है। पूरी पृथ्वी पर विकास का स्वरूप एक समान होता है। ये सभी में, पौधों में, <coughs> सॉरी, जानवरों में और मनुष्य में एक समान होता है, लेकिन इसकी अभिव्यक्ति है प्रत्येक इंसान में यूनिक, एक्सक्लूसिव यानी कि अद्वितीय होती है। दोस्तों, विकास के कुछ चरण मैंने यहाँ दिखाए हैं, आप देखेंगे। ये देखिए आप, प्रसव पूर्व चरण चालीस सप्ताह यानी नौ महीने, उसके बाद शिशु है जीरो से दो वर्ष, जीरो का मतलब है जन्म से लेकर ये बचपन, तीन से ग्यारह वर्ष, किशोरावस्था बारह से सत्रह वर्ष, वयस्कता अठारह से साठ वर्ष और वृद्धावस्था साठ वर्ष से ऊपर लगभग, और फिर ये वृद्धावस्था, वृद्ध दोबारा से उसी शून्य में विलीन होता हुआ, उसके बाद फिर प्रसवपूर्व चरण और वही चक्र। यही है जीवन के प्रमुख चक्र, यही है जीवन काल, जीवन का चरण। परिभाषा क्या है? विकास प्रगतिशील, व्यवस्थित और अनुमानित परिवर्तनों का एक स्वरूप होता है जो गर्भाधान से शुरू होकर जीवन पर्यंत चलता है। इसमें मनुष्य के शारीरिक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक क्षेत्रों में वृद्धि और गिरावट दोनों शामिल हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये शिशु, इसकी मसल्स में, इसके शरीर में परिवर्तन, वृद्धि हो रही है, फिर वृद्धि हो रही है, वृद्धि, उसके बाद चालू हो जाती है गिरावट, और ये गिरावट और वृद्धि दोनों ही विकास के अंग होते हैं। यानी विकास में वृद्धि भी होती है और गिरावट भी होती है। आप देखेंगे वयस्कता के बाद जब वृद्धावस्था आती है, यह भी एक विकास का चरण है, लेकिन ये वृद्धि नहीं है। यानी कि विकास के अंदर दोनों चीजें आती हैं, वृद्धि और गिरावट। विकास के कुछ उदाहरण देखिए आप। शारीरिक विकास कौन कौन सा है? मांसपेशियों और हड्डियों के सामर्थ्य में परिवर्तन, मांसपेशियां मजबूत हो जाती हैं, हड्डियां मजबूत होती हैं। और आप देखेंगे वृद्धावस्था में दोनों चीजें कमजोर हो जाती है, हरास हो जाती है, यह भी विकास है। मनोवैज्ञानिक कौन कौन सा है? संज्ञानात्मक प्रणाली में परिवर्तन, सोचने की प्रक्रिया में, समस्या समाधान की क्षमता में, अवधान और अवधारणात्मक प्रक्रिया में जो परिवर्तन आता है <coughs> वो मनोवैज्ञानिक विकास होता है। सामाजिक पारस्परिक संबंधों में सामाजिक अनुकूलन कैसे एडेप्टेशन होता है और सामाजिक व्यवहार आदि में परिवर्तन जो आता है, ये सारे के सारे विकास के कुछ उदाहरण हैं। इस चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं कैसे विकास को दर्शाया गया है।
फ्रेंड्स, विकास कोई अलग घटना नहीं होती, आइसोलेटेड नहीं होती है, बल्कि क्या होता है, ये तीन चीजें हैं, तीन प्रक्रियाएं होती हैं, जैविक, सामाजिक, भावनात्मक और संज्ञानात्मक। इन तीनों की अंतःक्रिया का जो परिणाम होता है वो एक चीज निकल कर आती है जिसे हम विकास कहते हैं। जैविक प्रक्रियाएं कौन कौन सी हैं? माता पिता से विरासत में प्राप्त जीन, व्यक्ति की ऊंचाई में परिवर्तन, वजन में परिवर्तन, मस्तिष्क में परिवर्तन, दिल, फेफड़े और शारीरिक विशेषताओं के विकास को जो प्रभावित करते हैं वो जैविक प्रक्रियाएं तो हैं। संज्ञानात्मक देखें, मानसिक शंका यानी कि मेंटल फैकल्टीज में परिवर्तन, जैसे आपकी स्मृति में बदल जाती है, अभिज्ञान यानी कॉग्निशन में परिवर्तन आता है, समझने में परिवर्तन आता है, एब्स्ट्रैक्शन में परिवर्तन आता है, सोच में परिवर्तन आता है, समस्याओं समाधान में परिवर्तन आता है, प्रत्यक्षण परसेप्शन में परिवर्तन जो आता है, ये सारा का सारा संज्ञानात्मक है। सामाजिक भावनात्मक परिवर्तन, सामाजिक अंतःक्रियाएं कैसे हम इंटरेक्ट करते हैं, एक बच्चा किस तरह से एक महिला से, एक पुरुष से कैसे वो इंटरेक्ट करना सीखता है, ये सामाजिक भावनात्मक परिवर्तन है, ये विकास की एक प्रक्रिया है। भावनात्मक प्रतिक्रिया, कैसे हम किसी घटना पर कोई स्टिमुलाई हमें मिलता है, उद्दीपक मिलता है, तो कैसे हम उसकी भावनात्मक प्रतिक्रिया उसके प्रति करते हैं, व्यक्ति व्यक्तित्व में, पर्सनैलिटी में परिवर्तन आता है, ये भी विकास की एक घटना है। ये सब सब क्या है? सामाजिक भावनात्मक परिवर्तन। इसका उदाहरण देखिए, उदाहरण के लिए प्रतिस्पर्धा आदि में हारने पर किशोर द्वारा दुख अभिव्यक्त करना। कोई किशोर बच्चा है, उसको आप देखेंगे कि अगर किसी कंपटीशन में हार गया है तो कितना उसको दुख होता है, उसको एक अंदर से जलन सी पैदा होती है कि मैं क्यों हार गया। ये क्या है? ये विकास का ही तो एक चरण है, सामाजिक भावनात्मक है, प्रतिक्रिया है। अब देखें विकास का जीवन काल परिप्रेक्ष्य, विकास जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया होती है जिसमें दोनों चीजें होती हैं, वृद्धि और ह्रास। विकास बहुआयामी होता है, मल्टी डायमेंशनल, चारों तरफ हर तरफ शरीर में विकास, आपके शारीरिक विकास भी हो रहा है, मानसिक विकास भी हो रहा है आपका, और ये सारी चीज एक साथ चलती रहती हैं, इसलिए इसको बहुआयामी यानी मल्टी डायमेंशनल कहा है। विकास का स्वरूप अत्यधिक लचीला होता है, यानी इसमें सुधार की संभावना हमेशा होती है। कौशल और क्षमताओं में सुधार किया जा सकता है। देख लीजिए आप, जब छोटा बच्चा होता है साइकिल चलाना सीखता है, साइकिल चलाने के बाद थोड़ा सा और जब बड़ा होता है तो उसी साइकिल से वो स्टंट मारना सीख लेता है। अब देखें ये कौशल और क्षमताओं में सुधार हो गया ना, यही तो है विकास का स्वरूप। आगे देखें, विकास एक ऐतिहासिक स्थितियों से प्रभावित होता है, हिस्टोरिकल सिचुएशन से वो बिल्कुल इन्फ्लुएंस होता है। जैसे उदाहरण के लिए भारत में जब स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था उस समय जो 20 साल के व्यक्ति थे और आज जो 20 साल के व्यक्ति हैं, दोनों का जो विकास था वो अलग-अलग है, क्योंकि उस समय इतिहास कुछ और था, उस समय कुछ स्थितियां अलग थी, उस समय इन्वायरमेंट अलग था और आज अलग है। इसीलिए कहा गया है विकास ऐतिहासिक स्थितियों से प्रभावित होता है।
विकास का जो है समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, मानव विज्ञान, तंत्रिका विज्ञान आदि द्वारा अध्ययन किया जाता है। ये कुछ विषय हैं, कुछ डिसिप्लिन है, कुछ सब्जेक्ट्स हैं जो विकास को पढ़ते हैं, उसका स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, रिसर्च करते हैं, और भी बहुत सारे विषय हैं। आगे देखेंगे हम, व्यक्ति की प्रतिक्रिया संदर्भ आधारित होती है। यानी कि विकास में एक बात मैं बताना चाहता हूं कि व्यक्ति का जो रिस्पॉन्स होता है वो कोई ना कोई संदर्भ से जुड़ा होता है। यानी व्यक्ति अपनी विरासत, यहां पर विरासत का मतलब है जीन, तत्काल पर्यावरण, सामाजिक स्थिति और सांस्कृतिक कारकों के आधार पर प्रतिक्रिया देता है। अब देखिए उदाहरण लीजिए, एक व्यक्ति है, एक किशोर है, भारत के रहने वाला किशोर है, तो जो वो किसी भी उद्दीपक के प्रति अगर मान लिया जाए वो बहुत दिन बाद अपनी मां से मिला है, तो उसके मिला है तो उस समय जो प्रतिक्रिया वो करेगा वो किस पर आधारित होगी? कंटेक्स्ट पर होगी, उसकी विरासत, उसको जीन क्या मिली है, तत्काल उसका पर्यावरण क्या है, क्या सामाजिक स्थिति है, क्या सांस्कृतिक कारक है। वही किशोरावस्था, वही स्थिति और वही एक बच्चा अपनी मां से मिला है। आप अरेबियन कंट्रीज में देखो, आप यूरोपियन कंट्रीज में देखो, आप नॉर्थ अमेरिकन देश जो कंट्रीज उनमें आप देखेंगे वहां के किशोरों की अलग से प्रतिक्रिया होगी, लेकिन प्रतिक्रिया जरूर होगी। यह विकास है। इसका मतलब यह हो गया कि विकास जो है में व्यक्ति की जो प्रतिक्रिया होती है संदर्भ आधारित होती है। हम कुछ परिभाषाएं देखते हैं विकास से जुड़ी हुई। विकास की एक परिभाषा देखिए, एक प्रक्रिया जिसके द्वारा व्यक्ति जीवन पर्यंत बढ़ता है और बदलता है। दोस्तों यहां पर बढ़ना और बदलना है, बदलने का मतलब है ह्रास भी परिवर्तन। बढ़ना तो है, ये वृद्धि तो है ही है, और साथ में ह्रास भी है, ये दोनों चीजें विकास में होती हैं। लेकिन जब हम समृद्धि की बात करते हैं, ये शरीर के अंगों के आकार में वृद्धि, ऊंचाई का बढ़ जाना, वजन का बढ़ जाना, मस्तिष्क में विकास हो जाना, हाथों की उंगलियों का बढ़ जाना, शरीर के दूसरे अंगों का विकास, फेफड़ों का बढ़ जाना, ये सारी जिनमें बढ़ना, बढ़त होती है, वृद्धि होती है और पूरी तरह संगठित, पूरी संगठित हो जाते हैं, पूरा फंक्शन करने लग जाता है पूरा शरीर, तो एक तरह से संगठित होने लगता है। ये दर्शाता है समृद्धि को। समृद्धि में एक चीज याद रखना, इसमें वृद्धि पाई जाती है। इसे मापा या मात्राबद्ध भी किया जा सकता है समृद्धि को। कितनी ऊंचाई बढ़ी, बच्चे का कितना वजन बढ़ गया, आप माप सकते हैं, इसको मात्राबद्ध किया जा सकता है। विकास में दोनों चीजें होती है, qualitative as well as quantitative, जबकि समृद्धि प्योरली क्वांटिटेटिव होती है। परिपक्वता देखते हैं, यह उन परिवर्तनों को संदर्भित करता है जो क्रमिक अनुक्रम का पालन करते हैं, एक क्रोनोलॉजिकल, एक ऑर्डर का पालन करते हैं, इसके बाद ये होगा, इसके बाद वो होगा, और बड़े पैमाने पर अनुवांशिक खाकों द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। अब इसके एक चीज के बाद दूसरी चीज होती है, परिवर्तन आता है शरीर के अंदर, मैचुरेशन आती है, परिपक्वता आती है। ये निर्धारित कौन करता है इसको? इसको निर्धारित करता है जो आपका अनुवांशिक खाका है। बिल्कुल सही कहा आपने, यानी कि जो जेनेटिक ब्लूप्रिंट जो हमें माता पिता से मिला था वो निर्धारित करता है, और यही ब्लूप्रिंट विकास में समानताएं उत्पन्न करता है। चलिए क्रम विकास की परिभाषा बताइए। यह है, यह प्रजातियों के विशिष्ट परिवर्तनों से संदर्भित करता है, यानी स्पीसीज स्पेसिफिक जो परिवर्तन आते हैं वो क्रम विकास है। उदाहरण के लीजिए, एक दशमलव चार करोड़ वर्ष लगभग इतने वर्ष पहले मनुष्य को बंदर माना जाता, वानर थे, महान वानरों से हमारा उद्भव हुआ है, हमारी पूंछ नहीं है। अब हम बंदरों में हमारा फर्क है, हम अपने इंडेक्स फिंगर से और अपना जो अंगूठा है उसको मिला सकते हैं, आपस में टच कर सकते हैं, जिसके कारण से माचिस की तिल्ली या बहुत महीन काम हम कर सकते हैं जो बंदर नहीं कर पाते। ये क्या है? ये क्रम विकास हुआ, इवोल्यूशन हुआ है ये, और हर चीज में इवोल्यूशन हो रहा है, ये तो क्रम विकास है। यानी चार हमने परिभाषाएं पढ़ी इसके अंदर, विकास, समृद्धि, परिपक्वता और क्रम विकास। तो दोस्तों हमारा अगला व्याख्यान होगा मानव विकास के सिद्धांत। धन्यवाद दोस्त, जल्दी ही हम फिर मिलेंगे आपको अगले लेक्चर में। ये मेरी ईमेल आईडी है Verma Sujeet at the rate of Yahoo dot com. दोस्तों हम इस वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई शंका, कोई डाउट, कोई क्रिटिकल कमेंट, कोई सजेशन आपके मन में हो तो आप मुझे भेज सकते हैं। मेरी ईमेल मैंने आपको बताई है Verma Sujeet at the rate of Yahoo dot com. हम आपके सुझावों को पूर्ण रूप से संकलित करेंगे, सम्मिलित करेंगे और उनको आपका धन्यवाद भी करेंगे। एक वंस अगेन thanks friends.